नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव खबर और मैं हूं आपके साथ शैल शुक्ला। सपा नेता आज़म खान पर एक बार फिर मुसीबतों के बादल मंडरा रहे हैं। ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि आज़म खान पर न केवल बादल मंडरा रहे हैं बल्कि बरस भी रहे हैं। दरअसल आज़म खान के खिलाफ एक के बाद एक मुकदमे दर्ज होने के बाद अब आज़म खान का नाम बिजली चोरी में भी सामने आया है। प्रशासन को आज़म खान के हमसफर रिजॉर्ट पर बनी पानी की टंकी की शिकायत मिली थी, जिसके बाद प्रशासन टंकी की जांच करने मौके पर पहुंचा, जिसमें उप जिलाधिकारी पीपी तिवारी और नगर निगम के अधिकारी और विद्युत विभाग के अधिकारी हमसफर रिजॉर्ट पहुंचे थे। रिजॉर्ट के आसपास के लोगों से टंकी से होने वाली सप्लाई की जानकारी ली गई। सप्लाई के संबंध में प्रशासन को मिली शिकायत में ये भी बताया गया कि टंकी से केवल रिजॉर्ट को ही पानी की सप्लाई की जाती है, इसके अलावा पानी कहीं और सप्लाई नहीं किया जाता। आपको बता दें कि टंकी का निर्माण जन सामान्य की सुविधा के लिए पूर्णतः सरकारी धन से किया गया है, लेकिन इसका उपयोग सिर्फ और सिर्फ आज़म खान के रिजॉर्ट के लिए किया जा रहा है। वहीं मौके पर पहुंचे अधिकारियों को आज़म खान के हमसफर रिजॉर्ट में बिजली चोरी किए जाने के पुख्ता सबूत भी मिले हैं, जिसके बाद प्रशासन ने इस मामले में बिजली विभाग को सूचित किया और मानकों के अनुरूप न मिलने पर रिजॉर्ट में आ रही बिजली के तार भी काट दिए गए हैं।
बिजली चोरी का तो इन्होंने केबल एक डाल रखा था वहाँ से, प्रॉपर कनेक्शन नहीं है इनका, और जो ये जितना लोड इनका है उस हिसाब से इनकी कनेक्टिविटी नहीं है। तो उस हिसाब से फिर एसडीओ साहब आए थे बिजली वाले, इन्होंने अपना उसमें अवैध पाया है, उस तरह की बिजली की चोरी हो रही है यहाँ पे, तो उसके संबंध में ये अपना एफआईआर पंजीकृत करें।
तो ये थी रामपुर से हमारे संवाददाता रिजवान खान की रिपोर्ट। देश और दुनिया की खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए लाइव खबर। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।